मुझा प्राइज जो है संतर्व पे है सुबा के आठ बेग रहे हैं और मैं निकल लिया हूँ बाश की नाथ शिका दर्सन करने के लिए कल क्योंकि कल हमने बैजनाज बाबा का दर्सन कर लिया था और काफी लेट हो गए थे समय नहीं मिला था और बैजरात मंदिल से लगबख एक किलोमीटर की दूरी पर बस स्टेंड है जहां से हम बस लेंगे बाश की नाथ के लिए बाकी यहां से आपको आटो भी शेरिंग के मिल जाएंगे और इसके बाद आप टैक्सी अगरे भी कर सकते हैं आप ट्यूकि अमाखेल्या है इसमें चल्न हां सिधिन फोस्टेंड कराफ वहां से बश पकड़ेंगे और बास की नाथ कर चले मगेए किसमक पावल चुकह है रोपीज मचले रोट वेस से बाकी बाका लिए बास की नाथ केलिए आपको बाउस की नाथ के लिए आपको बाउस की नाथ के लिए मिल ले आएंगी बसे जो आपको इसे गड़े खंटे में पहुशा देगी आपको अब्द करण दो आपको बाउस की नाथ को में खंट उसे कुछ किये हैं तो इसमें अड़ा हाट चाले साथिए एक जाएंगी कितने चाहां में वाज़के लाज़के लाज़के नाथ टेंपल ओजाते हैं उसने बाउस्नेपाद आपको जंकार आएंगा जोनगे लाज प्रच की नाद कर निद्याद है झाल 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 अधि गंटे की सफर के बाद यहां बाश्किनाथ बस स्टेंड बस ट्रॉप कर दिये और यहां से बस स्टेंड भी है कि काफी तारे बसे मिलती है अब बाश्किनाथ का बस स्टेंड और काफी तेरियन बना हुआ है और यह घंटे लगा हमें आने में